तो hello friends, Indian automobile market में ऐसा देखा गया है कि suv गाड़ियों की डिमांड काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। इसी को देखते हुए कुछ automobile कंपनीज कम प्राइस में यानी कि अफोर्डेबल सेगमेंट में अपनी कुछ नई एसयूवीज लॉन्च करने वाली है, जिनकी डिटेल आज आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो अगर आप भी कम बजट में 2020 में कोई न्यू suv लेना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए, इस वीडियो में आप बने रहो और इस तरह की और भी वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो सबसे पहली गाड़ी की बात करें तो वो है Renault HBC। तो Renault भी जल्दी अपनी एक न्यू सब कॉम्पैक्ट suv को इंडियन automobile मार्केट में लॉन्च करने वाली है, जो कि बेस्ड होगी CMF platform पे और इसी प्लेटफॉर्म पे Renault ट्रीबर भी बेस्ड है। इस सब फोर मीटर suv के नाम कंपनी renault kiger भी रख सकती है और इसे टेस्टिंग के दौरान काफ़ी बार इंडियन रोड्स पर स्पोर्ट भी किया गया है। लॉन्च होने के बाद ये जो renault kiger है ये कम्पीट करेगी Hyundai Venue को, Tata Nexon को, मारुति विटारा ब्रेजा को and and Mahindra XUV 300 को। इस suv में आपको काफ़ी शानदार एंड काफ़ी अट्रैक्टिव फीचर मिलने वाले हैं। इसके इंटीरियर में आपको सिमिलर फीचर मिलेंगे जो कि आपको Renault ट्रीबर में मिलते हैं। इसके इंटीरियर एंड फीचर की बात करें तो इसमें आपको थोड़े बहुत फीचर सिमिलर मिलने वाले हैं जो कि आपको Renault ट्रीबर में मिलते हैं। इसके कुछ मेजर फीचर की बात करें तो इसमें आपको touch screen infotainment system with Android Auto, Apple CarPlay, reverse parking camera, automatic AC, multi functional steering wheel और सनरूफ मिलने वाले इसके इंटीरियर में। बाकी इस गाड़ी का जो लुक है वो आपको काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगने वाला है। इसका जो रियर एंड बैक देख, अगर इसके रियर पोर्शन को देखें तो ये बेसिकली थोड़ा सा बाहर निकला हुआ और ये आपको थोड़ा बहुत Tata नेक्सॉन जैसा लग सकता है। बाकी इसकी जो ओवरऑल डिज़ाइन है, ओवरऑल लुक है, ये आपको काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगने वाला है और अपने सेगमेंट में काफ़ी अट्रैक्टिव एंड काफ़ी कम प्राइस में काफ़ी अच्छे फीचर वाली suv लगने वाली है। इंजन स्पेसिफिकेशन की बात करें इस न्यू Renault kiger की तो इसमें आपको 1.0 लीटर का three cylinder turbo charge petrol engine मिलने वाला, जो कि प्रोड्यूस करेगा 99 bhp की पावर एंड 160 Nm का मैक्सिमम टॉर्क। बात करें ट्रांसमिशन की तो इसमें आपको five speed manual and automatic gear box देखने को मिलने वाला है। एक्सपेक्टेड प्राइस की बात करें इस न्यू Renault kiger की तो इसकी प्राइस शुरू होगी six lakh rupees to nine lakh rupees ex showroom Delhi. And expected launching date की बात करें तो ये दिसंबर 2020 या फिर जनवरी 2021 तक इंडियन automobile मार्केट में लॉन्च हो सकती है। सेकंड नंबर पर अपकमिंग suv की बात करें तो वो है nissan magnite। तो मल्टीनेशनल कंपनी Nissan भी जल्दी इंडियन automobile मार्केट में अपनी एक सब फोर मीटर suv को लॉन्च करने वाली है, जिसका नाम कंपनी nissan magnite रखने वाली है। ये जो suv है ये बेस्ड होगी CMF है प्लस प्लेटफॉर्म पे और इसकी स्टाइलिंग आपको थोड़ी बहुत सिमिलर मिल सकती है Nissan किक से। ये काफ़ी अफोर्डेबल सेगमेंट की suv होने वाली है और लॉन्च होने के बाद ये जो suv ये कम्पीट करेगी Hyundai Venue को, मारुति विटारा ब्रेजा को, Tata नेक्सॉन को, kia सोनेट को एंड Mahindra XUV 300 को। अगर फीचर की बात करें तो इसमें आपको large touch screen infotainment system with Android Apple CarPlay, multi function steering wheel, automatic AC, electric sunroof, powered ORVM, LED DRLs, LED tail lamps आपको इस गाड़ी में देखने को मिलने वाला है। इसका लुक फ्रंट से एंड रियर से काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव होने वाला है और ये गाड़ी आपको काफ़ी कम प्राइस पे काफ़ी अच्छे फीचर्स एंड काफ़ी काफ़ी अच्छे इंजन स्पेसिफिकेशन के साथ आपको इंडियन automobile मार्केट में देखने को मिलने वाली है। बात करें इंजन स्पेसिफिकेशन की तो इसमें आपको 1.0 लीटर का three cylinder turbo charge petrol engine देखने को मिलने वाला है, जो कि प्रोड्यूस करता है 99 bhp की पावर एंड 160 एनएम का मैक्सिमम टॉर्क। एंड इसके जो लोअर वेरिएंट है उसमें आपको 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन देखने को मिलने वाला है, जो कि प्रोड्यूस करेगा 77 bhp की पावर एंड 140 एनएम का मैक्सिमम टॉर्क। बात करें ट्रांसमिशन की तो इसमें आपको six speed manual transmission and CVT automatic transmission देखने को मिलने वाला है और ये अंडर सिक्स लाख सबसे पहली suv होने वाले जिसमें आपको सीवीटी ट्रांसमिशन देखने को मिलने वाला है। और हो सकता है कि ये जो सीवीटी ट्रांसमिशन है ये आपको अंडर सिक्स लाख में मिल जाए। बाकी एक्सपेक्टेड प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस शुरू होगी five lakh eighty thousand to eight lakh rupees ex showroom Delhi. And बात करें एक्सपेक्टेड लॉन्चिंग डेट की तो ये दिसंबर 2020 तक आपको इंडियन automobile मार्केट में देखने को मिलने वाली है। तो बस थर्ड नंबर पर अपकमिंग गाड़ी की बात करें तो वो है Tata की HBX। तो हमारे इंडिया की car manufacturer company Tata Motors भी जल्दी अपनी एक new micro SUV HBX को इंडियन automobile मार्केट में लॉन्च करने वाली है। इस न्यू Tata hbx को कंपनी ने auto expo 2020 में भी शोकास किया था। और ये जो Tata hbx है ये बेस्ड होगी Tata के अल्फा मॉड्यूलर प्लेटफॉर्म पे और इसमें आपको इम्पैक्ट 2.0 डिजाइन लैंग्वेज देखने को मिलने वाली है। और इसकी स्टाइलिंग आपको Tata हैरियर जैसी लग सकती है, यानी कि इसका लुक आपको थोड़ा बहुत सिमिलर लग सकता है Tata हैरियर से। अगर बात करें इस micro SUV HBX से कुछ मेजर फीचर की तो इसमें आपको large screen infotainment system with Android Auto, Apple CarPlay, semi digital instrumental console, ambient lighting जैसे काफी शानदार फीचर आपको इसके इंटीरियर में देखने को मिलने वाले हैं। अगर बात करें इसके कुछ सेफ्टी एंड सिक्योरिटी फीचर की तो इसमें आपको ABS with EBD, brake assist, cornering stability program, reverse parking camera, reverse parking sensor जैसे काफी शानदार सेफ्टी फीचर्स आपको इस Tata hbx में मिलने वाले हैं। बात करें इंजन स्पेसिफिकेशन की तो इसमें आपको 1.2 लीटर का three cylinder Revotron petrol engine देखने को मिलने वाला, जो कि प्रोड्यूस करेगा 85 bhp की पावर एंड 130 एनएम का टॉर्क। एंड ट्रांसमिशन की बात करें तो इसमें आपको five speed manual and automatic transmission देखने को मिलने वाला है। लॉन्च होने के बाद ये जो Tata hbx है ये कम्पीट करेगी Mahindra K U hundred N X T से एंड मारुति इग्निस से। एंड बात करें एक्सपेक्टेड प्राइस की इस न्यू Tata hbx की तो इसकी प्राइस शुरू होगी five lakh rupees to seven lakh rupees ex showroom Delhi. And बात करें एंड बात करें एक्सपेक्टेड लॉन्चिंग डेट तो ये दिसंबर 2020 या फिर जनवरी 2021 तक आपको इंडियन automobile मार्केट में देखने को मिलने वाली है। तो बस अब बात करते हैं फोर्थ नंबर पे अपकमिंग suv की, तो वो है मारुति जिमनी। तो मारुति सुजुकी अपनी एक mini off roader SUV Maruti Jimny को जल्दी इंडियन automobile मार्केट में लॉन्च करने वाली है और कंपनी ने इस गाड़ी को auto expo 2020 में भी शोकेस किया था। और इंडिया में इस मारुति जिमनी को कंपनी नेक्स्ट जनरेशन जिप्सी के नाम से लॉन्च कर सकती है। इंटरनेशनल मार्केट में ये जो जिमनी है थ्री डोर वर्जन के साथ बिकती है, लेकिन जो इंडिया में आने वाली जिमनी है इसमें आपको फाइव डोर वर्जन देखने को मिलने वाला है। अगर बात करें इसके डिजाइन एंड लुक्स तो ये रेट्रो स्टाइलिंग के साथ आने वाली, इसके फ्रंट में आपको large grille, squared wheel arches, flat bonnet, round shaped headlamps, roof rails जैसे काफी शानदार एंड अट्रैक्टिव डिजाइन लुक्स आपको इसमें मिलने वाला है। अगर बात करें इसके कंफर्ट एंड कन्वीनियंस फीचर की तो इसमें आपको Large screen infotainment system, automatic AC, smartphone connectivity के साथ देखने को मिलने वाला है। इसमें आपको मल्टी फंक्शन स्टीयरिंग व्हील भी देखने को मिलने वाला है और इसका इंटीरियर आपको एक कंप्लीटली ऑफ रोड suv जैसा देखने को मिलने वाला है। मारुति सुजुकी जिमनी की जो सेलिंग है वो शायद तक नेक्सा प्रीमियम डीलरशिप से होने वाली है। इंजन स्पेसिफिकेशन की बात करें इस न्यू मारुति सुजुकी जिमनी की, तो इसमें आपको 1.5 लीटर का K15B petrol engine देखने को मिलने वाला, जो कि प्रोड्यूस करता है 103 bhp की पावर एंड 130 Nm का मैक्सिमम टॉर्क। ट्रांसमिशन की बात करें तो इसमें आपको 5 speed manual and 4 speed torque converter automatic gear box देखने को मिलने वाला है। इंडियन automobile मार्केट में लॉन्च होने के बाद ये जो मारुति जिमनी है ये कम्पीट करेगी Mahindra थार 2020 को। एक्सपेक्टेड प्राइस की बात करें इस न्यू मारुति जिमनी की, तो इसकी प्राइस शुरू होगी eight lakh rupees to ten lakh rupees ex showroom Delhi. And बात करें एक्सपेक्टेड लॉन्चिंग डेट की, तो ये आपको 2021 के मिड या फिर 2021 के लास्ट तक इंडियन automobile मार्केट में देखने को मिलने वाली है। तो फ्रेंड्स यही कुछ कारें हैं जो कि इंडियन automobile मार्केट में जल्दी लॉन्च होने वाली है और ये एक अफोर्डेबल सेगमेंट की एसयूवीज होने वाली है। तो फ्रेंड्स अगर आपको इस तो फ्रेंड्स कमेंट सेक्शन जरूर बताएं कि आपको इनमें से कौन सी suv सबसे ज़्यादा पसंद है। और इसी तरह की गाड़ी से रिलेटेड और भी वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, क्योंकि हमारे चैनल पे आपको गाड़ी से related regularly new new videos मिलती रहती है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you, have a nice day.